Hello friends, welcome to Path Of Education. आज हम solid state के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सॉलिड क्या होता है बेसिकली सबको ही पता होगा, और Properties of Solid के बारे में आप टेंथ में भी पढ़ चुके होंगे। Solid state जो कि class 12th में फर्स्ट चैप्टर है Chemistry का, ठीक है। तो आज हम वही सबको रिकॉल करेंगे जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं और सॉलिड के बारे में सबको ही पता है। तो आज हम सॉलिड का एक डेफिनेशन देखेंगे और Properties of Solids के भी हम उसको रिकॉल करेंगे, ठीक है। तो पहले उसका डेफिनेशन लिख लेते हैं हम, उसके बाद हम आपको उसका मीनिंग समझाएँगे, ठीक है। पहले हम उसका डेफिनेशन पहले लिखेंगे, उसके बाद हम आपको मीनिंग उसका समझाएँगे। तो पहले हम उसका डेफिनेशन लिखते हैं, सॉलिड होता क्या है। Solid is that state of matter, that state of matter in which constituent particles, constituent particles, अब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या क्या होता है? एटम्स हो गया, मॉलिक्यूल्स हो गया और आयन। मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मतलब एटम हो सकता है, मॉलिक्यूल भी हो सकता है और आयन भी हो सकता है, इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Are bonded with strong force of attraction, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। फिर से हम आपको डेफिनेशन पढ़ के सुना देते हैं। Solid is that state of matter in which constituent particles are bonded with strong force of attraction. मतलब सॉलिड के अंदर जो एटम हो गया, मॉलिक्यूल हो गया और आयन हो गया, मतलब इसको कॉम्बाइनली क्या बोला जाता है? कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। मतलब सॉलिड के अंदर जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है, मतलब जो भी एटम्स या मॉलिक्यूल और आयन है, उनके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, मतलब अट्रैक्शन पावर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत ही हाई होता है, ठीक है। इसलिए वो एक रेगुलर शेप देते हैं, मतलब एक डेफिनेट शेप देते हैं, ठीक है। उनके मान लीजिए ये एक सॉलिड है, ठीक है, ये एक सॉलिड है और ये एक, और ये एक एक क्या है, आप एटम, एटम मान लो, मॉलिक्यूल मान लो, आयन बोल लो, कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। यही है कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, हम कंबाइनली बोलेंगे इसको कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल। और ये पूरा क्या है, एक सॉलिड है। मतलब ये एक एटम हो गया, ये एक एटम हो गया, इनके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, मतलब ये एटम हो गया, ये एटम, इनके अंदर जो अट्रैक्शन पावर है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यही होता है सॉलिड। तो आपको सॉलिड पता चल गया होगा क्या है। मतलब ये जो सॉलिड के अंदर जो एटम के एटम एटम के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पावर होता है वो बहुत ही हाई होता है सॉलिड में, ठीक है। इसीलिए वो एक रेगुलर शेप देते हैं, एक डेफिनेट शेप देते हैं। अभी Properties Of Solid के बारे में जानेंगे। सॉलिड के प्रॉपर्टीज क्या क्या होता है, ठीक है। Properties Of Solid आप वो टेंथ में भी पढ़ चुके हैं, थोड़ा हम उसको याद कर लेते हैं क्या क्या होता है। हम शॉर्ट में लिखेंगे, जैसे कि सॉलिड का शेप, साइज एंड वॉल्यूम डेफिनेट होता है, ठीक है। डेफिनेट मतलब वो एक रेगुलर शेप देता है, मतलब आइदर हो गया वो स्क्वायर हो गया या रेक्टेंगल हो गया, वो एक रेगुलर डेफिनेट शेप देता है, शेप, साइज, वॉल्यूम। फिर हो गया दूसरा प्रॉपर्टीज कॉम्प्रेसिबिलिटी। कॉम्प्रेसिबिलिटी, कॉम्प्रेसिबिलिटी उसका लो होता है। अब कंप्रेसिबिलिटी का मतलब क्या होता है? कंप्रेसिबिलिटी का मतलब एक सॉलिड को अगर जितना मतलब जितना प्रेशर किया जाए, ठीक है, प्रेशर दिया जाए, वो, वो कंप्रेस नहीं होता है। मतलब एक सॉलिड को अगर हम प्रेस करेंगे वो कंप्रेस नहीं होता है, ठीक है। वही उसका, वही प्रॉपर्टी हो गया उसका कंप्रेसिबिलिटी। मतलब एक सॉलिड का कंप्रेसिबिलिटी बहुत लो होता है। अगर हम एक सॉलिड को प्रेस करना चाहेंगे तो वो कंप्रेस नहीं होगा। तीसरा प्रॉपर्टी हो गया फ्लेक्सिबिलिटी, वही सेम है। कंप्रेसिबिलिटी का कंप्रेसिबिलिटी जो है फ्लेक्सिबिलिटी भी वही है, फ्लेक्सिबिलिटी भी उसका लो ही होता है। फोर्थ नंबर प्रॉपर्टीज हो गया डिफ्यूजन। डिफ्यूजन, डिफ्यूजन भी उसका लो ही होता है। क्यों लो होता है? क्योंकि सॉलिड के अंदर जो एटम है उनके स्ट्रॉन्ग बाइंडिंग फोर्स के कारण, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बाइंडिंग मतलब स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण उसका डिफ्यूजन लो होता है, ठीक है। फिफ्थ नंबर प्रॉपर्टीज हो गया melting point and boiling point high होता है। इसका भी रीजन वही है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। मतलब उसको हम मेल्ट करना चाहेंगे या बॉइलिंग करना चाहेंगे, कुछ भी करना चाहेंगे, इसका ये जो स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसके लिए इसको मेल्ट होने में या उसको बॉइल होने में टाइम लगता है, ठीक है। तो ये हो गया सॉलिड के प्रॉपर्टीज। तो बेसिकली हम आपको solid state के बारे में बेसिकली आइडिया देना चाहते थे। उसके बाद हम सारे वीडियो को, सारे मतलब सिलेबस को कवर अप करेंगे। Class 12th में जो जो भी सिलेबस में है वो हम सीरियली कवर अप करते चलेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? क्लासिफिकेशन ऑफ़ सॉलिड्स क्या क्या होता है, जो कि है दो है क्लासिफिकेशन मतलब सॉलिड को दो ही पार्ट में क्लासिफाई किया गया है, एक है क्रिस्टलाइन एंड दूसरा है अमरफोस। उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और ऐसे ही पूरा सिलेबस हम कवर अप करेंगे Class 12th का, ठीक है? Chemistry Chemistry के पूरा सिलेबस कवर अप करेंगे। तो जिस जिसने भी वीडियो को सब, जिस जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए नेक्स्ट वीडियोस के लिए, ठीक है? And thanks for watching friends.